नमस्कार आप लोग देख रहे हैं हमारा येटूब चैनल लगातार पलपल छोटी बड़ी खापरों के शाथ आज हम आपको उस तस्वीर से रूबरू कराएंगे जहां पर भरष्टा चार के आकंट में जन प्रतनधी ग्राम के डूबे हुए हैं और जुम्मेदार अपनी जुम्मेदारी शे मुह मोड रहे हैं और सरकार की मंसाओं को पलीता लगा रहे हैं हम आप बात करते हैं कि जहां पर एक तरफ योगी सरकार गौसालाओं को अच्छी गुडवत्ता प्रक बनाने की बात कह रही है वहीं पर जो है यहां के जो है मतहद जुम्मेदार जो है अपनी जुम्मेदारी शे मुह मोड रहे हैं सरकार की मंसाओं को पलीता लगाने का काम कर रहे हैं और जो हम आपको घटना पर प्रकार डालते हैं वह ख़बर है ग्रवसा की ग्राम पंचाथ अक्सोहा की जहां पर एक गौसाला का निर्माड किया जा रहा है और वो निर्माड पानी अभी जो है 23 तारिक रविवार की बीती रात में जोर आंधी पानी आने से मामूली सी आंधी पानी आने से बनने से पहले ही ढढ़ा गई हमाई पास कुछ तस्वीरें उसकी कैद की गई हैं आप फोटोस के मादे हम से देखेंगे जैसे ही उसकी तस्वीरें कैद की गई हैं वैसे ही आनन फारन में उधर जो है ग्राम पर्धान और उसके मताज जुमेदार तदकाल उसको इटा साफ करने में जुट विए और वहाँ पे बनाने में तुल गये हैं जारा अमला प्रशासनिक जो है वहां पे जुड़ गया क्योंकि खबर इस कदर से उस पर पलिता लगाया जा रहा है यह तस्वीरें बया करती हैं किस कदर से गवे सुरचित होंगी कि साथ एक्ता मसाला लगाया जा रहा है और उसके बाद भी जो है इस परकार से जहां सरकार अच्छी गुलवत्ता लगा कर काम करने की बात कर रही वहीं पर सरकार की मंसाओं को पानी फेरने का काम किया जा रहा है जुम्यदार अपनी मकारी से बाद नहीं आ रहे हैं और यहां पर आप देखेंगे हमाई पास कुछ तस्वीरें कि जिस प्रकार से जब वहीं बात की पर आप देखेंगे हैं कितने लागत से ट्यार के गई है तो ये भी बता नहीं पाए द्कारी और फोन भी नहीं रिसीब किया गया और उसका सितिमेट पुसा गया बनने से पूर भी ढ़ा गई और कदर से ये तस्वीरें बया करती हैं अगर ये गुड़ोता भीन नहोती तो आज ये आलम इसका नहोता क्योंकि उसके बाद आनन फारण में और कुछ वहाँ पे जब मिस्त्रियें इसे बात थी और लेवर काम कर रहते हैं उसे जब बात की गई तो उन्होंने दवी जुवान से कुछ भी कहने से गुरेज किया और कहा कि हम क्या करें हम ऐसे जो है जब कि वो तस्वीर फोटो के हम से कैद की गई वो बता रही है कि ये पानी के उसमें धाये मामूली से पानी में 23 तारीक रविवार की रात में आन्धी पानी आने से मामूली से धा गई है आप देख सकते हैं किस प्रकार से बंदर बांट किया जा रहा है और आला अधकारी जो जुमेदार हैं बलाक अस् कानून बेवस्था बिल्कुल चर्मरा गई है आपके कानून काईदे बनाए यहां चलते ही नहीं सिर्फ यहां पे तो अथानी जुमेदार ग्राम परधानों की ही चलते हैं कानून काईदे कुछ नहीं चलता है आप देख सकते हैं उसके बाद किस प्रकार से और वहां पे लोगों का कहना तो यहां तक ही कि गवों को फोटो फेच करके जवाज तो उसके बाद जो है उनको दिखा दिया था कि यहां गवसाला बिरकुल तयार है लेकिन कहीं भी गवसाला तयार नहीं है बिरकुल उन पे पानी फेरने का काम किया जा रहा है और मानक भीहीन बनाई जा ऑसके बाद में जब तरतकार मीडिया करमी को पता जला कि मीडिया करमी यहां पर आया तो वहाँ पर आननफान में साड़ियों का अपर आननफान मैं सारे आतकारीों का अमला पर जट गया और पर रहे 60 so प्रचाई को छुपाना चाहते हैं और ये चीज कैसी है योगी सरकार वाहरी योगी सरकार तुम्हारे कानून और काईदे इस प्रकार की कोई भी माइने नहीं रखते हैं भी माइने खिजन घोगी कोई और ये प्रकार की के लिए प्रचा प्रिर हैं MINत तुरियो है कि अपने आप गरी है? कहा हुआ है? तुरीजocks है तुरत कहा है कोई कहा है तुरत कहा है? कहा है तुर трट है? माहा हाँ आष है कहा होज बताओं कोई दिक्त है काप आंधिम गरे है कि अपने अपने अंधिम तो नहीं गरे है? आंधिम तो नहीं गरे है? अभी रपू तो दो आल आज अगाओने गड़ेता है, नियो मैं तेगा नहींड हो जो जो आजए साड़त। यहाँ किनो को नहीं है चाले लिवर ताइशे नहीं ही लित बन दो है टेकर बनने जिस लिक्त नहीं है को प्रोप मैं जुट आए तो है मैं अर्ड़ दो खोंधियों जिन दिक लिए यह बनना वहां सबस्या हुआं कि उन्य पर दो है बना ते नहां को लियां बनना हैं जो आठ वाठ वाठ Чम करो तुम ही इंख रहा हूं हम हम पाल रिंखरिय ल्हा लेधि एuga कर रही है कोई लेवर भा रहए हैं कि मालिक पर दैनलगी प्रदा लेवर्हल कि दूटी क्या हूँ वयाा यह जो आप लोग देख रहे हैं यह गवसाला का निर्मान चल रहा है और यह ग्राम पंचाइद आक्षोहा का गवसाला है जो कि गाउं के दखिन साइड में बन रहा है और हम आपको दिखाएंगे कि यहां पे किस प्रकार से ममानक बहीन बनाया जा रहा है और उसकी धजियां उड़ाई जा रही है क्योंकि बनने से पूर भी बड़ी दरारें दे दिया है एक नजर हम आपको दिखाएंगे यह दराज है कि यह दराज है और यहीं नहीं अंदर से भी दराजें दे दी है क्योंकि आप लोग देख सकते हैं यह कहां तक यह टिकव रहेगा यह अभी से दिवाले जबीन को छोड़ दिया है विल्कुल धजियां उड़ाई जा रहे हैं किस कतर से मानक भेहिन सामगी लगाई गई है वो पन्ने से पहले ही वो धल धा गई कैसे सुरचित होगा जानूरों का जीवन और आप लोग देख सकते हैं यह गवसाला का निर्मार चल रहा है और काफी जो यहां पर मौजूद हैं उनसे जब सचाई की बात की गई तो वो सचाई को कहने से गुरेज किया और नहीं कहना पसंद किया क्योंकि वो गाउं में र किस कदर से बनाया गया है अगर कहीं इसमें अच्छी सामगरी लगाई गई होती तो आज इसकी यह नोबत ना आती बनने से पहले ही ढ़ा गया गया गयुसाला आप देख रहे हैं इस परकार से मानक भीन सामगरी शेवे यह गवसाला बनाया जा रहा है और अगर शूत्रों की माने तो यह बहुत है ग्यानतिवारी के बिधाय के करीबी माने जा रहे हैं और करीबी मानने के वज़े से यह सब धजियां उड़ाई जा रही है पैशे का बंदर बांट किया जा रहा है और यह गवसाला की तस्वीर हम वहां की दिखाते हैं यह जो ग्राम पंचाय तक जोहा है, वहां की गौसाला है, क्योंकि चर्चाओं का बाजार गर्म है, और काफी ग्रामिनों का कहना है कि वो अपने आप ढागई, थोड़ी सी बरशात में ही ढागई, और अभी तो पूरी बरशात बाकी है, इस कदर से अगर लोगों का कहना है कि अगर मानक के बहीन ये ब है क्योंकि वहां थोड़े चलने हैं, तोड़ा जा रहा है क्योंकि वो बनने से पहले ही भगई और बड़ी बड़ी दरारें दिगी है, इस दरारें तशेर, पढला करती है कि कि नादर से ये बनाई गयी है, झाल झाल